ये रेडियो लेक सिटी है, प्रोग्राम है फिट उदयपुर। हमारे साथ हैं Netra Rog visheshagya dr Preeti mittal। Doctor Mittal, Covid 19 के बाद से क्या आँखों के मामले में इजाफा हुआ है, यानी आँखों के मरीज़ ज़्यादा आने लगे हैं, या कोविड 19 का आँखों पर भी कुछ फ़र्क पड़ा है, जिसमें से एक कुछ ब्लैक फंगस या ऐसी चीज़ें भी कुछ बताते हैं। क्या-क्या चीज़ें ऐसी हैं जिनका कोविड 19 का आँखों से रिश्ता बना है?
कोविड नाइन्टीन बेसिकली एक डिज़ीज़ है जिसकी वजह से आँखें प्रभावित हो रही है। कुछ नॉर्मल इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ेज़ हैं जो कि बहुत इजीली ट्रीटेबल है, लेकिन ब्लैक फंगस एक ऐसी प्रॉब्लम है जो कि आँखों को बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट कर रही है। ये ब्लैक फंगस साइनसेस से या नॉस्ट्रल से एंटर करती है, वहाँ से फिर ये फर्दर आईज में जाके और फिर बाद में ब्रेन में डिसेमिनेट होती है। तो इसकी वजह से आई का इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा देखा गया है। बहुत लोग इसकी वजह से ब्लाइंडनेस, ब्लाइंड भी हुए हैं और बहुत लोगों की आईज़ को हमें निकालना भी पड़ा है, क्योंकि जितना भी एरिया अफेक्टेड है उसको रिमूव करना बहुत ज़रूरी है।
पोस्ट कोविड सिंड्रोम जिसे कहते हैं, यानी बहुत सारे लोग जो कोविड पॉजिटिव हुए उनमें बाद में कुछ दूसरी तरह की परेशानियाँ देखने को मिली। जैसे कुछ लोगों में जिनमें हमारे मुख्यमंत्री भी शामिल हैं, उनके हृदय में कोई समस्या हुई। तो पोस्ट कोविड के मामलों में आँखों में क्या-क्या दिक्कतें आपको ख़ास तौर पर देखने को मिली?
पहले तो पेशेंट साइकोलॉजिकली ब्लैक फंगस से बहुत ज़्यादा डर चुके हैं, तो नॉर्मल यंग एडल्ट हमारे पास बहुत ज़्यादा केवल स्क्रीनिंग के लिए आते हैं कि हमें ब्लैक फंगस तो नहीं है। और बाकी एपिस्क्लेराइटिस करके एक प्रॉब्लम होता है आई का, जिसमें आँख में थोड़ा इन्फ्लेमेशन होता है, तो वो प्रॉब्लम भी हमें आँख में बहुत ज़्यादा देखने को मिली। बाकी ब्लैक फंगस के बहुत सारे cases R N D medical college and hospital में एडमिट हुए, बहुत सारे लोग ठीक हुए, बहुत सारे लोगों की आँख हम नहीं बचा पाए और बहुत सारे लोग अभी भी एडमिट चल रहे हैं।
Doctor Mittal, post Covid syndrome की बातें थोड़ी सी और करते हैं। ब्लैक फंगस के अलावा कहीं कुछ ऐसा भी देखने को मिला है कि दृष्टि में या आँखों में कोई दूसरी दिक्कत भी जो व्यक्ति कोविड पॉजिटिव हुआ है उसको बाद में देखने को मिली, या पहले से कोई समस्या थी तो वो बढ़ी?
कुछ आर्टीरियल ऑक्लूजन्स होते हैं या कुछ वीनस ऑक्लूजन्स होते हैं, बहुत कुछ पेशेंट्स वैसे भी हमने देखे हैं। बाकी एज सच आँख में इससे ज़्यादा कोविड से प्रभावित लोग नहीं देखे गए हैं।
थोड़ा सा ये भी बताएँ कि चूँकि कोविड 19 को लेकर ज़्यादा घबराहटें हैं और अब तो ये हो गया कि कोई भी रोग हो, जैसे आँखों की बात करते हैं तो भी कोविड 19 की बात करनी पड़ती है। चूँकि आँखें तो हमारी लगभग खुली रहती हैं और वे लोग जो चश्मा नहीं पहनते या शील्ड नहीं लगाते हैं उनकी आँखें भी खुली हैं।
तो क्या ये कोविड 19 का वायरस, ख़तरनाक वायरस, हमारे आँखों के ज़रिए भी भीतर जा सकता है?
जी, आँख भी एक म्यूकस मेम्ब्रेन की तरह है, तो कोविड नाइन्टीन की एंट्री किसी भी म्यूकस मेम्ब्रेन के वायरस के कांटेक्ट से हो सकती है। तो आँखों को बचा के रखना ज़रूरी है, प्रॉपर ग्लासेस पहनना या फिर शील्ड लगाना महत्वपूर्ण है। अगर हम किसी अपने को पता है सामने वाला पेशेंट कोविड से प्रभावित है या फिर प्रिकॉशनरी भी ये ध्यान रखना स्पेशली हेल्थ प्रोफेशनल्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
डॉक्टर मित्तल, आँखें बहुत महत्वपूर्ण होती हैं, लेकिन आँखों का इस्तेमाल भी बहुत ज़्यादा होता है। यूँ माना जाए तो यूँ कहा जाता है कि ज्यों-ज्यों हमारा सभ्यता में विकास हुआ तो हमारे दूसरे अंगों का उपयोग तो कम हो गया। यानी पहले हम श्रम करते थे तो हाथों का या पाँवों का या चलने में या दौड़ने में, काम करने में इस्तेमाल होता था, यानी शरीर के दूसरे अंगों का इस्तेमाल तो कम हो गया। लेकिन अब हम सारी चीज़ें जो है लगभग आँखों से करने लग गए। यानी कोई आदमी ऑफिस में काम कर रहा है, बैंक में काम कर रहा है, तो सात या आठ घंटे वो कंप्यूटर के सामने ही बैठा है। तो आँखों का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ गया और दूसरे अंगों का इस्तेमाल घट गया। बताएँ कि इस बात में एक तो कितनी सच्चाई है, और बढ़ा तो क्या उसका कुछ फ़र्क पड़ा, और दूसरे अंगों का इस्तेमाल घटा उससे भी हमारे शरीर पर कुछ फ़र्क पड़ा?
दूसरे अंगों का इस्तेमाल कम होने से तो बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा है। ओबेसिटी एक ऐसी प्रॉब्लम है जो बहुत ज़्यादा कॉमन हो गई है। रही बात आँखों की, तो आँखों के एक्सेसिव स्क्रीन यूज़ से बहुत सारी प्रॉब्लम्स होने लग गई हैं। बहुत सारे पेशेंट्स कंप्यूटर विजन सिंड्रोम के साथ हमारे पास आते हैं। उसमें प्रॉब्लम ये होती है कि अपन इतने कंसंट्रेशन के साथ स्क्रीन को देखते हैं तो आँखों का झपकना कम हो जाता है। वो ब्लिंकिंग रेट कम होने से आँखों में टीयर सर्कुलेशन कम हो जाता है, तो आँख में ड्राइनेस के सिम्टम्स बहुत ज़्यादा आने लग जाते हैं। तो कभी भी लगातार काम करने में हमें ये ध्यान रखना है कि हमें कॉन्शियसली ब्लिंक करना है। ये एक अनकॉन्शियस एक्टिविटी है, बट स्क्रीन टाइम ज़्यादा होने के कारण हमें कॉन्शियसली इसको बढ़ाना पड़ेगा।
यानी हम अगर किसी भी मोबाइल या कंप्यूटर के सामने हैं तो हम याद रखें पलकें झपकाते रहें।
झपकाते रहें। हर एक एंटर के साथ हमें कोशिश करना है कि पलक को झपकाना है।
जी, एंटर और पलक झपकाना याद रखें।
जी।
बच्चे ख़ास तौर पर, और उन्हें दोष भी नहीं दिया जा सकता क्योंकि दुर्भाग्य से कोविड नाइन्टीन के बाद से अब बच्चों की तो पढ़ाई ही कंप्यूटर या लैपटॉप या उसके साथ साथ मोबाइल के ज़रिए हो रही है, लिहाजा बच्चों को भी लंबे समय तक इसके सामने बैठना पड़ रहा है। बताएँ कि इसका बच्चों की आंखों पर कुछ फ़र्क पड़ता है या नहीं?
इसका भी बच्चों की आंखों पे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ रहा है, तो उनको भी अपने को ब्लिंक रेट बढ़ाने को बोलना है, प्लस उनको ब्रेक देना है। हर ट्वेंटी मिनट्स के बाद हमें एटलीस्ट एक मिनट का ब्रेक देना है जिसमें वो स्क्रीन को ना देखें।
भलाई से वो सुनते रहें और आँख बंद करके बैठे रहें। आँख बंद करने से रिलैक्सेशन हो जाता है मसल्स का, या फिर उस टाइम पे पास का नहीं देख के कोई भी दूर की चीज़ को फोकस करके उसको देखना है। कोई भी दूर की चीज़ देखते हैं तो आँखें रिलैक्स स्टेट में रहती है, पास वाली स्टेट पास वाली चीज़ें देखते हैं तो आँखें एक्टिव मोड में रहती हैं। तो बेसिकली अपने को रेस्ट देना ज़रूरी है, हर ट्वेंटी मिनट्स में एक मिनट का रेस्ट देना बहुत ज़रूरी है।
डॉक्टर मित्तल, हम शरीर के व्यायाम की, एक्सरसाइज की बात करते हैं और लोग करते भी हैं कुछ लोग तो, लेकिन आँखों की भी क्या कोई एक्सरसाइज होती है? आँखों का भी व्यायाम होता है या हो सकता है?
आँखों का व्यायाम लोग सोचते हैं, लेकिन बहुत कम व्यायाम की ज़रूरत होती है आँखों को। नॉर्मल रेस्ट जो है वो एक तरीके का इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है जो हमें करना चाहिए। जो स्क्रीन टाइम है उसको कम करना है बाय गिविंग प्रॉपर रेस्ट। अच्छा स्लीप आँखों के लिए बहुत अच्छा रहता है। एज सच कोई एक्सरसाइज करने की ज़रूरत नहीं है। कुछ लोग बोलते हैं कि पेंसिल को देखो, वो बहुत कुछ ही कंडीशंस में हेल्पफुल रहती है। हर एक बीमारी के लिए एक्सरसाइज करना आँख का बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है।
आँखों की ज्योति के लिए या आँख सही रहे इसके लिए कुछ भोजन या कुछ पीने की भी चीज़ें होती है जिनका हम सेवन करें तो शायद परोक्ष या अपरोक्ष रूप से हमारे आँखों पर उसकी मदद हो।
आँखों के लिए विटामिन ए बहुत अच्छा होता है, तो जो भी कलर्ड फ्रूट्स हैं, कलर्ड वेजिटेबल्स हैं, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हैं, उनका उपयोग करना अच्छा है आँख के लिए। और कुछ एज रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती हैं, उनके लिए एंटीऑक्सीडेंट्स का कंज्यूम करना बहुत ज़रूरी है।
ये क्या होते हैं एंटीऑक्सीडेंट्स और कहाँ मिलते हैं?
एंटीऑक्सीडेंट्स भी अपने को ग्रीन वेजिटेबल्स जो होते हैं या सीड्स जो होते हैं, flax seeds, chia seeds, saffron, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो अपन अपनी डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं, स्पेशली सिक्सटी ईयर्स के बाद जब वो एज रिलेटेड चेंजेस अपने को देखने को मिलते हैं।
डॉक्टर मित्तल, आपने ब्रेक पर जाने से पहले एक शब्द का इस्तेमाल किया था, एज रिलेटेड। नेत्र ज्योति पर उम्र का प्रभाव पड़ता है, ये कैसे पड़ता है, कब पड़ना शुरू होता है और ये प्रभाव कम हो इसके लिए हम क्या करें?
एज रिलेटेड सबसे इम्पॉर्टेंट तो मोतियाबिंद होता है, जो कि एज रिलेटेड ही है। जैसे बालों का सफ़ेद होना अपन नहीं रोक सकते, वैसे भी मोतियाबिंद या आँखों का लेंस का सफ़ेद होना भी हम नहीं रोक सकते हैं। बाकी कुछ बीमारियाँ रेटिना की होती है जो कि एज रिलेटेड होती है, उसको अपन एज रिलेटेड मैकुलर डीजनरेशन का नाम देते हैं। तो कैटरेक्ट का प्रोग्रेशन अपन नहीं रोक सकते हैं। बाकी रेटिना का एज रिलेटेड मैकुलर डीजनरेशन के लिए एंटीऑक्सीडेंट्स का कंजम्पशन इंपॉर्टेंट है।
नेत्र ज्योति भी एक निश्चित समय बाद कहते हैं कि आपकी जो पास का नंबर है वो बढ़ना शुरू होता है और वो बढ़ेगा ही, उसे रोका नहीं जा सकता। एक तो इस बात में कितनी सच्चाई है और क्या इसका कोई भी तरीका नहीं है कि इसको रिवर्स किया जा सके?
नहीं, यूजुअली चालीस साल की उम्र के बाद पास का नंबर आता ही है, इसको नहीं रोका जा सकता है। ये आँखों की मांसपेशियाँ जिस तरीके से धीरे धीरे एज के साथ कम काम करने लग जाती है, उसको कंपनसेट करने के लिए हमें पास का देखने के लिए चश्मे का नंबर यूज़ करना पड़ता है। इसका कोई, इसका ट्रीटमेंट केवल स्पेक्स ही है, बाकी आजकल रिफ्रैक्टिव सर्जरीज भी आ गई है जिससे अपन पास का चश्मा भी हटा सकते हैं।
हमारे आँखों के नंबर का हमारे वंशानुगत से कोई रिश्ता है? यानी आपके माताजी, पिताजी, दादाजी, उनका कोई पास का नंबर ज़्यादा था या हमारे ननिहाल पक्ष में किसी का ज़्यादा था, तो क्या बच्चों में संभावना बनती है कि उनका नंबर ज़्यादा होगा?
हेरिडिटरी बहुत इंपॉर्टेंट है आँखों के लिए भी। अगर किसी के माता पिता बहुत ज़्यादा नंबर का चश्मा पहनते हैं तो प्रोबेबिलिटीज़ हैं कि उनके बच्चों को भी नंबर आएगा, लेकिन उस चीज़ को पहले से नहीं रोका जा सकता है। उसका बस यही है, सही टाइम पे आँखों को एग्जामिन कराते रहें और जब भी ज़रूरत लगे तभी से चश्मा शुरू कर दें। बट ऐसे लोगों की स्क्रीनिंग अर्ली एज पे चालू होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो उनको अम्ब्लायोपिया करके एक प्रॉब्लम होता है जिसकी वजह से परमानेंट विजन लॉस भी हो सकता है। तो ऐसे बच्चों को अर्ली एज पे स्क्रीन कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
डायबिटीज़ के बारे में कहा जाता है कि ये ऐसा रोग है जो हमारे दूसरे अंगों को भी प्रभावित करता है, जिसमें नेत्र ज्योति भी शामिल हो सकती है। ये और इसके अलावा कोई दूसरे ऐसे रोग हैं, चाहे हृदय की समस्या हो या कोई दूसरी समस्या, किसी व्यक्ति को दूसरे रोग हो, गंभीर हो या नहीं हो, उसका भी हमारी नेत्र ज्योति से कोई रिश्ता है?
डायबिटीज़ एक ऐसी बीमारी है जो मुझे लगता है शरीर के हर अंग को अफेक्ट करती है, जिसमें से आँखें बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि डायबिटीज़ से प्रभावित हो रही है। हर डायबिटिक पेशेंट को आँखों का पर्दा चेक कराना बहुत ज़रूरी है, स्पेशली जिनको जिनको पाँच साल हो गए हैं डायबिटीज़ को डायग्नोज हुए, उनको आँखों का पर्दे की जांच कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि डायबिटीज़ की वजह से इतने सारे कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं कि पेशेंट धीरे धीरे अपनी विजन लॉस कर सकता है या पेशेंट एकाएक भी अपना विजन लॉस कर सकता है। तो अभी के आधुनिक तकनीकों के साथ हमारे पास लेज़र्स, इंजेक्शंस और रेटिना की सर्जरीज़ की सुविधाएं हैं जिससे अपन ये बीमारी को प्रोग्रेस होने से रोक सकते हैं, लेकिन ये तभी पॉसिबल है जब हमारा स्क्रीनिंग सही टाइम पे हो।
डॉक्टर मित्तल, उदयपुर वासियों की और इस प्रोग्राम को सुनने वाले तमाम लोगों की आंखें स्वस्थ रहें, क्या टिप्स देंगी जाते जाते संक्षेप में?
सबसे important computers, mobile phones, laptop का यूज़ करें, लेकिन उनके साथ प्रॉपर ब्रेक लें, प्रॉपर ब्लिंक करें। अगर बहुत ज़्यादा ड्राइनेस की कंप्लेन है तो उसके लिए आई ड्रॉप्स का इस्तेमाल करें। अच्छा न्यूट्रिशियस फूड लें जिसमें विटामिन ए बहुत ज़्यादा शामिल हो, एंटीऑक्सीडेंट्स शामिल हो। कुछ भी नेत्र से रिलेटेड कुछ भी अगर कंप्लेंट्स आपको हैं तो इमीडिएटली डॉक्टर से जांच कराएं।
अगर आपको डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, तो ऐसे लोगों को पर्दे की जांच कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और क्योंकि अभी आई डोनेशन फोर्टनाइट चल रहा है तो मैं सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि सब अपनी आइज़ को प्लेज करें, सब लोग डोनेशन को इंक्रीज़ कराएं, क्योंकि ये एक बहुत नोबल कॉज है, ये बहुत ही नेक काम है जो अपन कर सकते हैं, किसी ब्लाइंड को अपन रोशनी दे सकते हैं।
Dr Preeti mittal, आपका हृदय से आभार।